हलो स्टुडेंट्स, वेलकम तो आई एक्जाम भी, आइम करन सरदाना, स्टुडेंट्स, LICW के लिए we have started a special course जिसके अंदर हम लोग अगले 30 दिन की लगाता लाइब क्लासेज ले रहे हैं, इसके अंदर आपकी 50 क्लासेज रहेंगी, जिसके अंदर आपको क्वांट, रीजन तो इस live class schedule को 30 days के लिए आप download कर सकते हैं, अगर आपने course में नहीं किया तो अभी कर लीजिए, स्टुडेंट्स, इसके अंदर आपको regular English, quant और reasoning, इन सब की क्लासेज यहाँ पे मिल रही हैं, descriptive English, insurance की, तो daily आपकी classes हैं, अगले पूरे 30 दिन में यहाँ पे जो लगबर classes हैं, वो 50 के आसपास classes होंगी student, तो 50 class के अंदर आपका पूरा pre और mains का पार्ट इसमें cover किया जाएगा, जाधा तर classes pre की हैं, लेकिन कुछ classes हम mains की भी दे रहे हैं, क्योंकि उसके अंदर insurance, descriptive और जो आपका GA का पार्ट है, वो भी आपको थोड़ा थोड़ा यहाँ पे साथ साथ pre के बाद एक ही महिने का time होता है, तो आप इस पूरे को देख सकते हैं और download कर लीजिएगा, if you have already unload, that is very good, नहीं किया तो अभी कर लीजिए, 17 feb तक का पूरा plan है, अगले 30 दिन का, अगर paper की बात करें, exam pattern की तो आप जानते हैं, कि इसमें maths और reasoning pre के अंदर 35-35 marks का आएगा, English भी 30 marks का आएगा, जिसमें आपको कुछ minimum number यहां पे लाने है, student यहां पे जो overall cut-off है, वो 58 है, आपको individually जो है, वो तो 18, 18, 18 लानी थी, अगर पिछले साल की cut-off देखें तो 58, जब 2019 में यह exam आया था, तो 58 total cut-off गई थी, और individual जो cut-off है, वो तो इस बार भी आपको लानी है student बहुत सारे बच्चे इसमें confused रहते हैं, negative marking को लेके, तो अगर आप 2019 वाला notification देखेंगे, उसके अंदर भी negative marking को लेके कुछ लिखा नहीं है, लेकिन जब student ने exam दिया था, तो वहां पे exam के अंदर, instruction के अंदर यह लिखा हुआ था कि negative marking नहीं है, तो students यहां पे भी same वैसा ही है, आप देख सकते हैं कि 50% तो आपकी overall cut off है यहां पे, तो इतनी ज़्यादा cut off generally तभी होती है, जब हमारे पास negative marking नहीं होती, तो students यहां पे आप assume करके चलिएगा, कि आपकी negative marking नहीं है, राइट, 99% इसी के chances हैं, और आप जब paper देंगे, तो उसका वहां instruction में भी आप क्या मिलता है, क्योंकि notification में specifically होगी या नहीं होगी mention नहीं है, लेकिन पिछले exam के आधार पे हम यहां पे करेंगे कि negative marking नहीं है, राइट students, और अगर इसमें paper की बात करें, जो आपके 35 question आते हैं, pre के अंदर, उसमें लगबग आपको 10 question जो है, वो DI के मिलते हैं, number series के के कु quadratic भी देखने को मिल सकता है, और approximation था, तो simplification भी देखने को मिल सकता है, students, यहां पे आपको नहीं number काफी ज़्यादा लाने पड़ेंगे, अगर आप quant or reasoning में देखें, तो 70 में से पिछली बार 58 cutoff थी, पिछली बार 350 vacancy थी, इस बार 300 vacancy हैं, तो आप समझ सकते हैं, कि आपको यहां पे कितने ज़्यादा marks लाने की जरूत है, इसलिए आपको speed पे बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, तो उसके लिए we have started classes जैसा मैंने आपको बताया था, तो आप start कर दीजिए, अपनी अपनी तयारी उसे साबसे, reasoning में भी आप देखिए कि यहां पे 20 question जो है, व होते हैं, just कि आपको यहां पे speed बनानी है, और English भले ही qualifying है, 30 में से 10 number ही लाने है, लेकिन आपको 10 number तो लाने ही पड़ेगे, तो उसके लिए आपको English भी काम इस पे करना पड़ेगा, आपको vocab पे थोड़ा काम करना है, आपको आरसी पे थोड़ा काम करना है, आपको अपन content already pre-recorded form में भी हमने course के अंदर दिया हुआ है, तो आप चाहें तो वहां से भी पढ़ सकते हैं, बट फिर भी हम live classes लेते हैं, ताकि किसी की कुछ doubt हो तो वहीं clear हो जाए, and student कल मैं special seminar लेने वाला हूँ, LICOO के लिए आपके जो भी general आपकी त्यारी आपने कैसे करनी है, overall preparation आ आपको description में मिल जाएगा, और class का जो schedule है वो भी आप जरूर download कर लेजिए, free mock test और previous year paper हमारी website पे available है, आप उनका जरूर फायदा उठाए, and we have best online courses, उसमें भी आप enroll कर सकते हैं, full course भी available है, और सिरफ GA insurance और descriptive English का लेना है, तो भी ले सकते हैं, telegram channel को भी join कर लेजिएगा, त बेस्टूँन्स, थांक य।